नवाश्कार जी पिंजाव किसरी टीवी देख रहा है सभी दर्शोकों का स्वागत है इस वक्त सोलन सब्जी मंडी से हम आपके साथ लाइव जुड़े हूँ तस्वीर आप सोलन सब्जी मंडी की देख रहे हैं मंडी में आज सबज़ियां बड़ी कम मातरा में पहूंची है बारी राज्यों की और आप तस्वीरों के मादेम से भी देख रहे होंगे कि दुकानों में जिस तरह के सबज़ियों की धेर लगे रहते थे उस तरह के आज देखने को नहीं मिली है खृदरी भी आज उस तरह की नहीं है, क्रमाटर मंदी में आज हारांकी बड़ी मातरा में पहुचा है लेकिन उस तरह की खृद नहीं है, डिमांड नहीं और आप तस्विरों के मादम से देख सकते हैं कि इसका सबसे बड़ा कार्ण है कि सब्जियों अब महंगी होती जा रही है और लगातार सब्जियों के रेट बढ़ रहे हैं तो उसके वज़े से सब्जियों की जो डिमांड हो थोड़ी कम भी हुई है मंडियों में आप तस्वीरों के मादम से देख सकते हैं कि इस वक्त करना जान डिवर पार्ण हो जो प्रणी उसके लिए half ऑर आप तस्वीरों के मादम से देख सकते हैं कि कम मतरा में और खरीदारी थोड़ी कम इस वक्त देखने को मिल लिए और दिमांड भी थोड़ी कम है तो दिमांड कम है तो मांडरे के रेट में आज थोडी कि गिर के वक्ती 400 प्य तक टॉमाटर बिग गया था आज टॉमाटर का रेटर 200-300 प्य के बीच में और आज बिग रहा है और बीच में गोली 80-70 प्य की गोली इस वक्त बिग रही तो तस्वीरे आप देख सकते हैं कि टॉमाटर की जो स्तीधी है प्रतिक्रेट के हिसाब से बिक रहा है और जो हाईविरीड का टॉमाटर मंडी में इस वक्त आप देखना है यह 200-300 प्य के बीच में इस वक्त बिक रहा है सोरन स्वी मंडी में टॉमाटर के भाओ में आज सुब्ष तो की ग्रावट देखने को मिल ली है। instance जोरे देर बाद बुलिय लगेगी, आपो बुलिय हो सकता है कि कम मातरा में सब्जीयां। कि इस तरह की उमीद बांदी थी लोगों से कि आज बारिश हो सकती हैं। प्रदेश में तो इस वक्त यदि देखा जा तो लू ही चली विया और लू को लेकर ही अलर्ट जारी हो रहे और बारिश का भले ही मौसन विवाग की और से अलर्ट जारी किया गया हो और तस्वीर है इस वक्ता आप देख रहा है राज यादव जी मारे साथ इस वक्ता मुरादाबाद यूपी से जुड़े हैं राज यादव जी और टमाटर की स्थिति आप देखे हैं कि जो टमाटर है सामने यह सिर्वे प्रतिक रेट के इसाब से विक रहा है और यह जो टमाटर आप देख रहे हैं एड़ाइसों से तिनसों रपे के बीच में सोलन सर्जी मंडी में इस वक्त विक रहा है और टमाटर के रेट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है कल थोड़ी तेजी थी हो सकता है कि बुलियों में अभी तेजी देखने को मिले क्योंकि बुलियों में जो टमाटर पहुंचा है उसकी क्वाइटी भी शांदार है और हिमसोना भी है हिमसोना के रेट में वैसे भी तीजी है कल साड़े 300 से लेकर साड़े 400 रपय के बीच में हिमसोना टमाटर भीका था तो आज देखते हैं कि क्या रेट रहता है लेकिन सुबह के वक्त टमाटर में अभी फिलाल मंदी की बार देखने को मिली है और मंदी में इस वक्त शिमला मि सोलन समझी मंदी में पहुंची है और यह भीकी है 45 रपैसे लेकर 60 रपय के बीच में है तो सोलन समझी मंदी की इस वक्त हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं और हाव इस टुमैटो तो ठीक है रेट इसका आज दो 200 से 300 रपय के बीच में सुबह सुबह के वक्त बोली अभ परतिक रेट के इसाब से भीकी है तो बशकार जी पंजाब के से टीवी देख रहा है सभी दर्शों को स्वागत है और सुबह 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 आज टोमाटर में मंदी ही देखने को मिली है हालांकि कल टोमाटर के भाव में तेजी थी सुबह भी 400 पर तक टोमाटर भीक रहा लेकिन आज 300 पर मैकसिम डेट टोमाटर का है और उमीद है कि बुनियों में अभी टोमाटर थोड़ी देर बाद भीकेगा तो हो सकता है कि उसमें थोड़ी तेजी देखने को मिले बाहर के बेपारी आए यदि चंडीगड की मंडी में तेजी होगी तो शायद हो सकता है कि नहां भी तेजी देखने को मिले अधरवाइज इन सो साड़े तिन सुर्पे के आसपास ही तमाटर आजे बिख रहा है और जुबलधार में चार बुंदे बारिश आई है और राज यादव जी रादे रादे जी हूँ आओ त मषतार तहुछ जी और शूटर राम जी तोसभी काम स्वागत करते हैं तस्वीर इस glow चे brought मन्डी में फ़िलाल अभी सुबढ़ तो टमाटर में मन्दी की मम देखने को मिल लिए बलिवीर चोहान जी और गोपाल राना जी मरसा जुने पुल्दीप सिंग जी जुड़ गया है तुर्का स्वागत है और रणवीर कुमार जी का में स्वागत करते हैं पंजागसी टीवी में फिलाल अभी के लिए बस इतना हैं देखते हैं पंजागसी टीवी